जय हिंद, welcome back to Vijaypath education Palampur. एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सो क्लास वन में हमने यूनिट्स को स्टार्ट किया था, आज उसी क्लास को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन है, which unit is equal to unit of energy. Energy के यूनिट जो हैं वो किसके इन ऑप्शंस में इक्वल होते हैं, यानी कि जो एनर्जी की यूनिट है ऐसी कौन सी ऑप्शन है उसके भी यूनिट वही सेम टू सेम होते हैं। हम सभी जानते हैं एनर्जी के यूनिट होते हैं जूल, पिछली क्लास में मैंने आपको बताया है, और जूल जो कि वर्क के भी यूनिट होते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has no unit. ऐसी कौन सी क्वांटिटी है जिसकी कोई भी यूनिट नहीं होती है, जिसकी कोई भी यूनिट नहीं होती। तो एक वैल्यू तो मैंने आपको पिछली क्लास में डिस्कस करवाई थी, स्ट्रेन। स्ट्रेन की कोई भी यूनिट नहीं होती। उसके साथ साथ आप याद रखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के भी कोई यूनिट नहीं होते, और उसके साथ साथ रिलेटिव डेंसिटी के भी कोई यूनिट नहीं होते। तीन क्वांटिटीज मैंने आपको बता दी, तीन कौन कौन सी, एक है स्ट्रेन, दूसरी है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और तीसरी है रिलेटिव डेंसिटी। इनके कोई भी यूनिट नहीं होते। देखिए, हर कोई जो वैल्यू है, हर कोई जो क्वांटिटी है उसकी कोई ना कोई एक यूनिट होती है। यूनिट कहाँ से निकल के आती है? उसके फॉर्मूले से निकल के आती है। यूनिट कहाँ से आती है? उसके फॉर्मूले से निकल के आती है। जैसे कि मैं बात करूं फोर्स की, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? Mass into acceleration F equal to M A. मैं मास की वैल्यू यहाँ पे भरूंगा, यूनिट भरूंगा केजी, एक्सेलेरेशन के भी भरूंगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये फोर्स के क्या आगे यूनिट निकल के आगे। अब किसी के यूनिट कोई भी नहीं है, उस, उसका मतलब क्या है? उसका कोई ना कोई फॉर्मूला तो होगा। फॉर्मूला ऐसा होगा कि ऊपर जो भी वैल्यू है, मान के चलते हैं मीटर में, तो नीचे वाली वैल्यू भी किसमें होगी? मीटर में। मीटर से मीटर कट जाएगा, तो इसका मतलब लास्ट में उसके कोई भी यूनिट नहीं बचेंगे, कोई भी यूनिट नहीं बचेंगे। इस तरीके से उसके कोई यूनिट ना होने की वजह होती है। रिलेटिव डेंसिटी का जो फॉर्मूला है, वैसे डेंसिटी का फॉर्मूला हम सभी जानते हैं, मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है, ये डेंसिटी का फॉर्मूला है। मास के यूनिट क्या होते हैं हमारे केजी, और वेलोसिटी के होते हैं metre per second, metre per second KG, KG ये आपका बनेगा फॉर्मूला केजी, मास के आगे केजी, सॉरी मैंने यहाँ पे आपको क्या बता दिया, वेलोसिटी बताई, वेलोसिटी नहीं है, मास अपॉन वॉल्यूम होता है, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक होगी, मास अपॉन वॉल्यूम होता है। वॉल्यूम के क्या होते हैं, मीटर क्यूब, तो केजी पर मीटर क्यूब जो है वो किसके यूनिट बने, रिलेटिव डेंसिटी के यूनिट बने। अब रिलेटिव डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है density of the substance यानी कि सब्सटेंस की डेंसिटी और नीचे आएगी किसकी डेंसिटी, वाटर की डेंसिटी, ठीक है। मान के चलते हैं सब्सटेंस की डेंसिटी कितनी है, जीरो पॉइंट सेवन है और वाटर की कितनी है, वन है। अब सब डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस, तो इसकी, इस सब्सटेंस की क्या लिखे जाएँगे, यूनिट लिखे जाएँगे, वो लिखेंगे केजी पर मीटर क्यूब, और वाटर के भी क्या लिखेंगे, केजी पर मीटर क्यूब। केजी पर मीटर क्यूब से केजी पर मीटर क्यूब कट गया, तो ये जो वैल्यू है वो सिर्फ सिंगल ही रह जाएगी, उसकी कोई यूनिट नहीं आएँगे। तो ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ampere second is the unit of, ampere second किसके यूनिट होते हैं? एम्पियर सेकंड, एम्पियर जो है वो करंट का यूनिट जो है वो माने जाते हैं। देखिए करंट के फॉर्मूले से ही हम कैलकुलेट करेंगे। करंट का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज अपॉन टाइम होता है, क्यू अपॉन टी। करंट का यूनिट बन गए एम्पियर, चार्ज के क्या हो गए कूलम, और नीचे आ जाएगा time T. Ampere second, second sorry time के यहाँ पे क्या लिखेंगे, टाइम के यूनिट हम लिखेंगे सेकंड, टाइम के यूनिट हम क्या लिखेंगे, सेकंड लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बच गया, चार्ज बराबर है एम्पेयर मल्टीप्लाई बाय सेकंड। देखिए एम्पेयर सेकंड बन रहा है, किसके यूनिट बने, ये बना चार्ज। चार्ज कहाँ से निकल के आया, चार्ज यानी कि कूलम, कूलम के चार्ज के यूनिट क्या होते हैं, कूलम होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, gallon is generally used for, gallon किस चीज के लिए यूज किया जाता है? एक गैलन टेंथ क्लास की बुक्स में काफी ये क्वेश्चन जो है वो मैथ के पूछे जाते हैं कि उतना गैलन उसमें जो वो चीज डाली जाएगी। गैलन जो है वो बेसिकली एक लिक्विड क्वांटिटी को शो करता है, तो ये जो है लिक्विड क्वांटिटी यानी कि वॉल्यूम को शो करेगा। किसी भी कैन के अंदर कितना पानी हम उसमें डाल रहे हैं, ठीक है, तो हम उसको गैलन में भी काउंट कर सकते हैं। और एक गैलन जो होता है वो लगभग three point seven eight litre के बराबर होता है। एक गैलन की वैल्यू जो है वो कितनी होती है, three point eight sorry seven eight litre के बराबर होती है। ये आप ध्यान रखें, एक गैलन का मान। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, which unit is used for measuring the astronomical distance. Astronomical distance की बात की जा रही थी, पहले हमने पढ़ा एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस के लिए हम लाइट ईयर का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। लाइट ईयर के वैल्यू की बात करें तो nine point five four, nine point five four into ten की पावर ट्वेल्व किलोमीटर आएगा, और nine point five four into ten की पावर फिफ्टीन जब करेंगे तो वो किसमें चेंज हो जाएगा, मीटर में चेंज हो जाएगा। ये चीज आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है ऐसा यूनिट ऑफ प्रेशर। प्रेशर के यूनिट क्या होते हैं? प्रेशर के यूनिट हमने पढ़े थे पास्कल, ठीक है, पास्कल। लेकिन हम फॉर्मूले से कैसे याद रखेंगे? प्रेशर का फॉर्मूला जो होता है वो होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, फोर्स के यूनिट न्यूटन, एरिया के यूनिट मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर।
Newton per metre square. Option number C जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। पास्कल में भी इसको काउंट किया जाता है, हाँ, यानी कि 1 मीटर पर स्क्वायर मीटर ये जो वो 1 पास्कल के इक्वल होता है, इसलिए प्रेशर के यूनिट जो है वो पास्कल में भी काउंट किए जाते हैं। नेक्स्ट है what is the SI unit of pressure. Sorry पिछला क्वेश्चन, हाँ देखिए पिछला क्वेश्चन जो था उसमें डायरेक्ट फॉर्मूले से पूछा गया था, यहाँ पे फॉर्मूले की बात नहीं की गई। एसआई यूनिट ऑफ प्रेशर, तो प्रेशर के एसआई यूनिट अभी हमने पढ़े पास्कल, क्योंकि जो प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, इस फोर्स पर यूनिट एरिया को हम क्या बोल सकते हैं, पास्कल भी बोल सकते हैं, इसलिए प्रेशर के यूनिट एसआई यूनिट जो होते हैं वो क्या होते हैं, पास्कल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है newton per metre square, newton per metre square is SI unit of, newton per metre square is SI unit of, किसके यूनिट है ये, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। देखिए अभी हमने तो जस्ट निकाले तो थे, न्यूटन ऊपर है, पर मीटर स्क्वायर कहाँ है, नीचे। न्यूटन कहाँ से आया, फोर्स से आया। मीटर स्क्वायर किसका होता है, एरिया, फोर्स अपॉन एरिया किसका फॉर्मूला, प्रेशर का। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है the unit of approximate distance from the earth to sun is, from the earth to sun is, the unit of approximate distance from the earth to the sun is. हाँ, यानी कि आपसे एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की वैल्यू पूछी गई है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की वैल्यू पूछी गई है आपसे, तो कितना मान होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का, डिस्टेंस जो है अर्थ से, हाँ वो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ही बताता है, तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की वैल्यू भी आपको पता होनी चाहिए। 1.5 इंटू टेन की पावर 11 किलोमीटर होता है। इस बार एक वैल्यू को चेक कर लीजिएगा, 1.56 है शायद इसमें, 1.5 इंटू टेन की पावर 11 किलोमीटर। हाँ, ये जो डिस्टेंस कैलकुलेट किया जाता है अर्थ से सन, वो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में ही काउंट किया जाता है। Next question, SI unit of force is, force के एसआई यूनिट क्या होते हैं, तो अभी हमने पढ़े फोर्स के एसआई यूनिट क्या होते हैं, न्यूटन होते हैं। फॉर्मूले से भी हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। फोर्स का फॉर्मूला जो होता है वो होता है F is equal to M A. देखिए घुमा घुमा के क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, repeat and repeat. Next question है what is the SI unit of force, force के यूनिट क्या आएँगे, फिर से यही हमने पढ़े थे। देखिए SI unit of force is, SI unit of force is, question में वेरिएशन आ सकती है, सेंस थोड़ी सी चेंज हो सकती है, लेकिन आंसर आपका वही रहेगा, न्यूटन। न्यूटन जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। Next question, which of the following is not correctly match, जो कि करेक्ट मैच नहीं करता। अभी तक हमने क्या क्या चीजें पढ़ी हैं, फ्रीक्वेंसी के यूनिट हमने पढ़े थे फर्स्ट क्लास में, थर्ड या सेकंड क्वेश्चन हमने पढ़ा था फ्रीक्वेंसी के यूनिट क्या होते हैं, हर्ट्ज, बिल्कुल सही है। उसके बाद प्रेशर के यूनिट हमने पढ़े, पास्कल, ये भी सही है। अभी तक हमने कंडक्टेंस तो नहीं पढ़ा, लेकिन मैग्नेटिक फ्लक्स जरूर पढ़ा है। मैग्नेटिक फ्लक्स हमने जरूर पढ़ा है। मैग्नेटिक फ्लक्स के जो यूनिट होते हैं वो टेस्ला नहीं होते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स के यूनिट के होते हैं वेबर होते हैं। ये हमने डिस्कस किया था। देखिए कुछ चीजें हैं जो अभी तक हमने पढ़ी नहीं है, तो आपको जरूरी नहीं है उन चीजों को फोकस करना, जो चीजें आपको पता है उनमें आप गलती ना कीजिए। तो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी के यूनिट होते हैं टेस्ला, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है ये क्या है, गलत है। इसलिए जो राइट आंसर हमारा रहेगा, जो राइट आंसर हमारे पास रहेगा वो कौन सा रहेगा, option number B. Option B जो है वो यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है, तो ये जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस के यूनिट्स क्या होते हैं, सीमेंस होते हैं। आगे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। सीमेंस का मतलब होता है, सीमेंस का मतलब होता है ओहम इनवर्स, ओहम इनवर्स इसका मतलब होता है। नेक्स्ट है SI unit of displacement is, displacement की बात की जाती है। डिस्टेंस का मतलब होता है एक इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक जो भी हमने मैक्सिमम डिस्टेंस कवर किया है उसको हम डिस्टेंस बोलते हैं, और जो एक शॉर्टकट मेथड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट के जो नॉर्मल यूनिट एसआई यूनिट जो होते हैं वो होते हैं हमारे मीटर। मीटर में ही काउंट किया जाता है डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट को। और डिस्प्लेसमेंट जो वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, ध्यान रखें ये जो है वो क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। Next, the SI unit of G is same as G. G का मतलब होता है acceleration due to gravity. Acceleration, G का मतलब ही क्या है, एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी कि इसके जो यूनिट होंगे वो किसके बराबर होंगे, एक्सेलेरेशन के बराबर होंगे। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो क्या रहेगा, इसका राइट आंसर रहेगा। जी का मान आप सभी को पता होना चाहिए, जी का मान कितना होता है, तो जी की मान की बात करें तो 9.8 metre per second square, metre per second square, ये जी का क्या होता है, मान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has same unit है, किसके किसके सेम यूनिट होते हैं, ये तो हम फर्स्ट क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं। वर्क एंड एनर्जी के क्या होते हैं, जूल होते हैं। वर्क एंड एनर्जी के क्या होते हैं, जूल होते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। Next question, newton metre square per KG square is the SI unit of, newton metre square per KG square is the SI unit of, किसके यूनिट हो सकते हैं? देखिए न्यूटन से क्या बनेगा, न्यूटन से क्या बनेगा, बनेगी फोर्स। उसके बाद आया मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर, यानी कि डिस्टेंस का आप मान सकते हैं, ठीक है, यानी कि कितने डिस्टेंस हो गए, दो डिस्टेंस हो गए। नीचे आपके पास दिया गया है केजी का स्क्वायर, केजी का केजी किसका होता है, मास स्क्वायर का। तो किसके यूनिट ये बनता है, किसका फॉर्मूला आपने सुना है ऐसा ऐसा, newton metre square पर केजी स्क्वायर। ये जो है आपका ये ग्रेविटेशनल का फॉर्मूला बनता है, कैपिटल जी का ग्रेविटेशनल का, जिसको यूनिवर्सल कांस्टेंट ऑफ ग्रेविटेशनल के नाम से हम जानते हैं, उसके यूनिट होते हैं, उसकी वैल्यू होती है six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। फॉर्मूला किस तरीके से बनाया जाता है आप सभी जानते हैं। Force is directly proportional to mass M one M two divided by radius का स्क्वायर, ये बनता फॉर्मूला, ये आप सभी जानते हैं। ये आर स्क्वायर बन गया, सॉरी ये आपके पास बना आर स्क्वायर। तो इस कांस्टेंट को हटा के क्या आएगा, F is equal to G M one M two divided by R square. तो जी का मान क्या आ जाएगा, F R square divided by M one M two, ठीक है। हाँ, के जी, के जी जो है, सॉरी यहाँ पे मैंने मास लिखना था, मास, मास का स्क्वायर। तो देखिए यहाँ से ये फॉर्मूला बन रहा है, तो ये जी का मान मैंने आपको बता दिया, इसको भी आप लिख लें और ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। Next one, weight has equal SI unit of. Weight के जो एसआई यूनिट होते हैं वो किसके इक्वल होते हैं, वेट के जो एसआई यूनिट होते हैं वो होते हैं न्यूटन। मास के क्या होते हैं, वो होते हैं केजी। वेट के क्या होते हैं, न्यूटन होते हैं। तो न्यूटन किसी और के भी होते हैं, फोर्स के होते हैं। तो देखिए पिछला क्वेश्चन हमने क्या पढ़ा था, पिछला, हाँ ये देखिए ये क्वेश्चन हमने पढ़ा था कि सेम यूनिट किसके किसके होते हैं, तो वर्क एंड एनर्जी के सेम हो गए। अब हमने किसके किसके पढ़ लिए, वेट के साथ फोर्स के यूनिट भी क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो फोर्स के यूनिट क्या होते हैं हमारे, न्यूटन होते हैं, ठीक है। ये चीज भी आप यहाँ पे ध्यान दें। वेट का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। वेट का फॉर्मूला होता है मास इनटू ग्रेविटी। मास को जब ग्रेविटी के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वेट निकल के आता है। Next, which of the following two physical quantity has same unit. देखिए अभी डिस्कस किया किसकी किसके यूनिट सेम होते हैं, प्रेशर और फोर्स के तो हो नहीं सकते, फोर्स डाइन नहीं हो सकता, फोर्स स्पीड नहीं हो सकता। अभी जस्ट हमने पढ़ा फोर्स एंड वेट, फोर्स के यूनिट वेट के यूनिट दोनों के क्या होते हैं, न्यूटन होते हैं, इसलिए राइट आंसर क्या रहेगा, option number D. Next, newton is SI unit of.
किसके यूनिट होते हैं? एसआई यूनिट किसके होते हैं? न्यूटन। न्यूटन होता है एक वेट का, एक होता है फोर्स का। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। देखिए क्वेश्चन क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं हमारे बार बार। न्यूटन जो है वो एसआई यूनिट किसका किसका है? वेट एंड फोर्स का। Option number B. Next question number 50 हमारा ये चल पड़ा क्लास 1 और 2 को मिला के। Which of the following pair does not have the same SI units, जिसके सेम एसआई यूनिट नहीं होते हैं। वर्क और एनर्जी के तो सेम होते हैं, हमने पढ़ लिया। डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के भी हमने पढ़ लिए थे। इसके तो क्या होते हैं, इसके होते हैं जूल और इसके क्या होते हैं हमारे मीटर। ये दोनों तो हो नहीं सकते। स्पीड और वेलोसिटी की बात करते हैं और फोर्स एंड प्रेशर। तो स्पीड और वेलोसिटी लगभग सेम होता है, एक में डायरेक्शन होती है, एक में डिस्प्लेसमेंट, सॉरी एक में डायरेक्शन नहीं होती, एक में होती है। तो बचा क्या, फोर्स एंड प्रेशर। स्पीड के यूनिट क्या होते हैं, मीटर पर सेकंड। वेलोसिटी के भी होते हैं मीटर पर सेकंड। फोर्स के यूनिट हमारे होते हैं न्यूटन और प्रेशर के क्या होते हैं पास्कल। तो दोनों के सेम नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है वो क्या रहेगा, इसका राइट आंसर रहेगा। Next question, in which of the following pair has not same unit. Same unit नहीं है, किसके किसके नहीं है, अभी हमने पढ़ लिए फोर्स एंड प्रेशर के। क्वेश्चन रिपीट किया गया ये, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। Next, the international unit of speed is, international unit क्या है स्पीड के, इंटरनेशनल का मतलब होता है एसआई यूनिट। एसआई यूनिट की ही बात की जाती है यहाँ पे इंटरनेशनल यूनिट में। International unit of speed is, international unit जो होते हैं स्पीड के वो क्या होते हैं, स्पीड का फॉर्मूला आपको पता है, डिस्टेंस ओवर टाइम। डिस्टेंस के यूनिट क्या मीटर, टाइम के यूनिट क्या हो गए सेकंड, तो metre per second. Option number A क्या रहेगा, इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है metre per second square is SI unit of which of the following. किसके एसआई यूनिट है ये, किसके एसआई यूनिट है, ये हैं एक्सेलेरेशन के। किसके हैं, एक्सेलेरेशन के हैं। एक्सेलेरेशन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है rate of change of velocity per unit time. Velocity के हो गए मीटर पर सेकंड और टाइम के भी क्या आ गए सेकंड, तो ये फॉर्मूला बन गया मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has SI unit joule per second. Joule per second की बात की गई है, तो देखिए आ, किसके यूनिट जो है वो क्या आएँगे, जूल डिवाइडेड बाय सेकंड आएँगे। तो सेकंड तो होते हैं किसके, टाइम के, ठीक है, और जूल, जूल एनर्जी के भी हो सकते हैं और वर्क के भी हो सकते हैं। एनर्जी अपॉन टाइम तो किसी का फॉर्मूला नहीं है, लेकिन वर्क अपॉन टाइम किसी ना किसी का फॉर्मूला बनता है, और वो फॉर्मूला किसका बनता है, वो बनता है पावर का। पावर का फॉर्मूला, इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है volt is SI unit of, volt ये पता होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल, पोटेंशियल डिफरेंस हम जिसको बोलते हैं पोटेंशियल, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर डी इसका क्या है, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the unit of electrical potential, electric potential, which is the unit of electric potential. Potential के यूनिट क्या होते हैं, अभी हमने डिस्कस किए, वोल्ट। जूल की बात करें तो एनर्जी के यूनिट होते हैं, कूलम जो है वो चार्ज के यूनिट होते हैं, एम्पियर जो है वो किसके यूनिट होते हैं, करंट के यूनिट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है SI unit of voltage is, SI unit of voltage is, voltage के यूनिट क्या होते हैं, तो वोल्टेज के यूनिट होते हैं वोल्ट। आता है ना घरों में कितने वोल्ट की बिजली आई, 220 वोल्ट आती है ना, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है यूनिट ऑफ टेम्परेचर, टेम्परेचर के यूनिट क्या होते हैं, देखिए यहाँ टेम्परेचर को फारेनहाइट, सेल्सियस, केल्विन, रीमर चारों स्केलों में मापा जा सकता है, लेकिन टेम्परेचर के कोई ना कोई एक एसआई यूनिट भी होते हैं, एक स्टैंडर्ड यूनिट भी होते हैं, और वो होते हैं हमारे केल्विन। ध्यान रखेंगे डिग्री सेल्सियस इसका राइट आंसर नहीं है, केल्विन इसका राइट आंसर है, केल्विन। अगर हमें एक फॉर्मूला होता है केल्विन बराबर है सेल्सियस प्लस 273.15, ये आप सभी ने क्या पढ़ा होगा, ठीक है। आगे टेम्परेचर में जब क्वेश्चन आएँगे तो एक फॉर्मूला आपको और यहाँ पे मैं बताऊँगा जिसे जहाँ से आप इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जब भी आपको डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करना तो आप क्या कीजिए 273.15 जो उसको ऐड कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ohm metre is unit of, ohm metre, ohm metre किसके यूनिट होते हैं, रेजिस्टेंस के तो होते हैं ओहम, ठीक है। फिर से ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। इलेक्ट्रिक करंट के क्या होते हैं, करंट के होते हैं हमारे एम्पियर, चार्ज के कूलम, तो बचा क्या, रेजिस्टिविटी बची, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए। ओहम ने जो थी इसकी डिस्कवरी की थी, रेजिस्टेंस का अपोजिट जो है वो रेजिस्टिविटी को मानते हैं हम, ओहम मीटर जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा, option number A. Next one है dash has SI unit ampere. Ampere किसके यूनिट होते हैं, तो एम्पियर होते हैं इलेक्ट्रिक करंट के। करंट का फॉर्मूला होता है I is equal to Q by T, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली हैं। नेक्स्ट है what is the SI unit of retardation. देखिए नया शब्द एक निकल के आया है रिटार्डेशन। रिटार्डेशन का मतलब होता है एक्सेलेरेशन से उल्टा। देखिए एक्सेलेरेशन ग्रेविटी की जब बात करते हैं, ये कोई एक पेड़ है, ठीक है, यहाँ से फ्रूट जो है वो गिर के कहाँ आ रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, नीचे, ठीक है, यहाँ पे वो गिर गया। तो इसको हम क्या लेंगे, ग्रेविटी या फिर एक्सेलेरेशन मान सकते हैं। अब इसी सेब को जब मैं ऊपर की तरफ फेंकूँगा यानी कि ग्रेविटी से उल्टा, तो उसको क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन बोलते हैं। रिटार्डेशन का एक अनदर नाम भी होता है, वो होता है नेगेटिव एक्सेलेरेशन। ध्यान रखेंगे, रिटार्डेशन को क्या बोलते हैं, नेगेटिव एक्सेलेरेशन बोला जाता है। तो इसके जो एसआई यूनिट होंगे वो एक्सेलेरेशन के इक्वल ही होंगे, तो एक्सेलेरेशन के यूनिट होते हैं मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो रिटार्डेशन के भी क्या होंगे, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one pascal is equal to, pascal किसके बराबर आएगा, पास्कल किसके यूनिट होते हैं, पास्कल होते हैं प्रेशर के यूनिट। प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स यानी कि न्यूटन, एरिया यानी कि मीटर स्क्वायर, तो वन न्यूटन मीटर स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, आपको मैच करवाना है, कौन सा यहाँ पे करेक्ट मैच हो रहा है। देखिए सबसे पहले जो सबसे इजी है वो है हॉर्स पावर। एक हॉर्स पावर का मान आपको पता है कि 746 वोट होता है, यानी कि चौथे का तो डी ही आएगा, तो एक तो चौथे का डी यहाँ पर है, एक चौथे का डी यहाँ पर है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद वोट की बात करते हैं। वोट जो है वो होता है किसका फॉर्मूला, पावर का फॉर्मूला। वोट जो है वो किसका फॉर्मूला है, पावर का फॉर्मूला है, पावर। तो पावर का फॉर्मूला होता है वर्क अपॉन टाइम, यानी कि नीचे सेकंड आएगा तो वोट का फॉर्मूला ठीक लिखा गया है, ठीक है। हाँ, वर्क न्यूटन मीटर लिख सकते हैं हम उसको, वर्क को। किलो वोट जो है वो हमारा किसके बराबर होता है, वन किलो वोट वो होता है हजार वोट के बराबर, और वन किलो वोट आर जब हजार से गुणा कर देते हैं तो three point six into ten की पावर सिक्स जूल, यानी कि फर्स्ट का ए रहेगा, फर्स्ट का ए, फर्स्ट का ए, सेकंड का जो है वो रहेगा हमारे पास सी, सेकंड का सी, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। Next question, what is the SI unit of wavelength. पहले हम पढ़ चुके हैं वेवलेंथ के यूनिट क्या होते हैं, फ्रीक्वेंसी के यूनिट होते हैं हर्ट्ज, किलोग्राम किसके बताए थे, मास के, सेकंड हमें पता है टाइम के, तो बचा क्या, मीटर। तो मीटर जो होते हैं वो क्या होते हैं, वेवलेंथ के यूनिट होते हैं, ठीक है। एसआई यूनिट जो होते हैं वेवलेंथ के वो मीटर होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा।
Next, which one of the these, these a symbol of mole in SI unit? Symbol of mole, mole को हम किस तरीके से लिखते हैं? मोल को एम ओ एल ई, इसको एसआई यूनिट की फॉर्म में एम ओ एल लिखा जाता है। आपने फंडामेंटल यूनिट्स में पढ़ा होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट आंसर रहेगा। नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला आपको बता देता मैं। नंबर ऑफ मोल्स, इसका फॉर्मूला होता है total mass divided by molecular mass, total mass divided by molecular mass. और ये जो है वो एवोगैड्रो नंबर के इक्वल होता है, ये आपको पता होना चाहिए। एवोगैड्रो नंबर 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स के इक्वल आता है वन एवोगैड्रो नंबर, या फिर वन मोल हम लिख सकते हैं 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक पावर एक्सपेंडिचर, ये यूनिट आपको बताने हैं। जो हम घरों में इलेक्ट्रिसिटी यूज करते हैं, कंजप्ट करते हैं, उसके यूनिट क्या होते हैं? पहले भी आपसे डिस्कस किया था क्लास फर्स्ट में, किलो वोट आर. घरों में जो बिजली की खपत की जाती है उसके यूनिट होते हैं kilo watt hour, 1 kilo watt hour, जिसको हम यूनिट बोलते हैं। जैसे कि बताया था कि 125 यूनिट हिमाचल में क्या है, फ्री है बिजली, तो इस यूनिट का मतलब क्या है, kilo watt hour. 1 unit that means 1 kilo watt hour. Next, what is another name of coulomb per second? What is another name of coulomb per second? Coulomb जो है वो होते हैं किसके यूनिट, चार्ज के, और डिवाइड बाय सेकंड, सेकंड जब करेंगे तो वो होता है हमारे किसके यूनिट, टाइम के unit. Charge per unit time किसके बने, ये बने हमारे करंट के, और करंट यानी कि ampere. Option number B right answer. Next one, lux is the SI unit of, lux किसके यूनिट होते हैं? <clears throat> ये क्वेश्चन आपको करवाया गया था पहले। लक्स जो होते हैं वो होते हैं इल्यूमिनस के, इल्यूमिनस, इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनस के। जैसे कि जो एरिया जो वो साइन शाइन जो करता है, जैसे मैंने ब्राइटनेस की बात की थी आपको उस टाइम पे, तो लक्स जो है वो इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनस की बात की जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन रहेगा यूनिट्स के चैप्टर का। What is the SI unit of wave speed? Wave speed के यूनिट आपसे पूछे गए हैं। तो देखिए वेव स्पीड, स्पीड का फॉर्मूला हम यूज करेंगे। स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस ओवर टाइम। वेव के चैप्टर को अंडरस्टैंड करेंगे तो हम क्या करेंगे, टाइम को थोड़ा सा आगे ले जाएँगे खिसका के।
यानी कि एक बटा टाइम लिख सकते हैं इसको, फॉर्मूला तो वही रहा। डिस्टेंस यानी कि वेवलेंथ बन गई है और वन अपॉन टाइम जो होता है वो होता है फ्रीक्वेंसी, यानी कि स्पीड किसके बराबर आ गई, वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी, ठीक है, वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी आ गई। अब हमें स्पीड का फॉर्मूला बताना है, ठीक है, तो यहाँ से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। वेव स्पीड की बात की गई है, हाँ वेव, ये तो आपका स्पीड का फॉर्मूला बन गया, ठीक है। अब यहाँ से भी आप वैल्यू निकाल सकते हैं, ये बनेगा metre into hertz, but metre into hertz option में है नहीं, तो आप सिंपल फॉर्मूले से चेक कर लीजिए। स्पीड का फॉर्मूला क्या बनेगा, डिस्टेंस ओवर टाइम, डिस्टेंस की यूनिट मीटर और डिवाइड बाय टाइम, टाइम का मतलब सेकंड, मीटर पर सेकंड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। तो अभी तक हमने लगभग 70 क्वेश्चन के आसपास यूनिट के ही क्वेश्चन जो है वो डिस्कस किए हैं, 70 से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस किए, साथ में इसकी डिटेल्स को भी स्टडी किया। नेक्स्ट चैप्टर हमारा मेजरमेंट का रहेगा, जल्दी ही उसकी क्लास आपको देखने को मिलेगी। सुबह आपको 8 बजे इसकी क्लास देखने को मिलेगी फिजिक्स की, तो डेली आप हमारे साथ क्लास लगाइए। ये दो क्लासेस हमारी फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए यूट्यूब के ऊपर रहेंगी। इसके बाद जितनी भी हमारी क्लासेस हैं वो आपको हमारे ऐप के ऊपर प्रोवाइड करवाई जाएंगी। Vijaypath government exam preparation app आप डाउनलोड कीजिए, किस तरीके से आपको वो ऐप चलानी है उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में जो है वो डाला है, किस तरीके से आपको डाउनलोड करनी है ऐप, किस तरीके से आपको एनरोल करना है। हमारा पेड बैच मात्र एक रुपये प्रतिदिन में आपको जो है वो बैच की कीमत, अ, मिलेगी और वाई 24 कूपन कोड लगा के आपको लगभग 15 से 25% तक डिस्काउंट जो है वो भी देखने को मिलेगा। तो जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा, तब तक के लिए आप अपना खास ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।